ATP synthesis, phosphorylation, ETC यानी electron transport chain, light reaction, Z scheme, cyclic photophosphorylation या non cyclic photophosphorylation, ये सभी हम आज पढ़ेंगे। ये सारे जो नाम आप देख रहे हैं सिर्फ एक ही साइकिल को अलग-अलग नामों से हम जानते हैं। तो फिर आज हमारा जो सिंप्लीफिकेशन टॉपिक है वो है photophosphorylation. Photosynthesis का जो ओवरव्यू है हमने ऑलरेडी पिछले वीडियो में देख लिया है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम photophosphorylation को सिंप्लीफाई करेंगे। Hello everyone, welcome to your channel with me namrata और मेक इट सिंपल। तो अब हम photophosphorylation की जो प्रोसेस है, उनकी जो साइकिल्स है, उनको हम पढ़ेंगे। तो पहले जो हम पढ़ रहे हैं वो है cyclic photophosphorylation. Photosystem first participate करता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो फोटो सिस्टम फर्स्ट है आ, वो 680 एन एम वाली जो वेवलेंथ वाली जो रेज होती हैं इससे कम
या ज़्यादा 700 तक के एनएम वाली जो रेज होंगी उनको ये एब्जॉर्ब कर सकती हैं।
ये फोटो सिस्टम फर्स्ट के जो पिगमेंट है पी सेवन हंड्रेड, ये इस फोटोन्स को एब्जॉर्ब करके एक्साइटेड हो जाते हैं और एक्साइटेड होने के बाद इनके जो इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो हायर एनर्जी लेवल में चले जाते हैं। अब ये एक्साइटेड जो इलेक्ट्रॉन है आयरन सल्फर एक्सेप्टर प्रोटीन के द्वारा वो एक्सेप्ट कर लिया जाता है। जो आयरन सल्फर प्रोटीन है वो रिड्यूस स्टेट में आ जाता है, ठीक है। और आ, ये जो आ, प्रोटीन है वो फेरेडॉक्सिन जो है उसके द्वारा जो इलेक्ट्रॉन है वो एक्सेप्ट कर लिया जाता है। मतलब कि इस प्रोटीन के द्वारा फेरेडॉक्सिन जो है वो इस इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेता है, वो ट्रांसफ़र कर देता है वहाँ फेरेडॉक्सिन में, ठीक है। तो आ, ये इलेक्ट्रॉन पहले यहाँ गया और फिर यहाँ से फेरेडॉक्सिन तक ट्रांसफ़र होता गया इलेक्ट्रॉन। अब जो फेरेडॉक्सिन है चूँकि इलेक्ट्रॉन को इसने एक्सेप्ट कर लिया है तो अब ये रिड्यूस फॉर्म में आ जाता है और फेरेडॉक्सिन के द्वारा जो इलेक्ट्रॉन है वो एफ ए डी के द्वारा जो है वो एक्सेप्ट कर लिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट स्टेप पूरा होता है कि हमने जब बताया था कि जो वाटर का photolysis होता है तो उसके दौरान हाइड्रोजन आयन निकलता है, ठीक है। तो वो हाइड्रोजन आयन यहाँ आके एफ ए डी से F A D H two molecules बनाता है, ठीक है। अब ये F A D H two molecule जो है वो N A D P plus के द्वारा इस इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लिया जाता है और ये आ, N A D P H two
में कन्वर्ट हो जाता है।
ये जो वाटर लाइसिस हुआ है इसका यही वो हाइड्रोजन आयन है जो कि अभी हमने इससे एफ ए डी से F E D H two molecule बनाया, जिसे एन ए डी पी ने लेके इलेक्ट्रॉन को एन ए डी पी से N A D P H two molecule बनाया। अब यहाँ पे चूँकि हम cyclic photophosphorylation पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज़ होती हैं, या तो यहाँ पे एन ए डी पी अवेलेबल हो, ठीक है, तो यहाँ से जो आने वाला हाइड्रोजन है और ये इलेक्ट्रॉन है ये एन ए डी पी में चला जाता है और एन ए डी पी से N A D P H two molecule बनाता है, ठीक है। लेकिन अगर ये यहाँ पे अवेलेबल ना हो तो क्या होता है, तो जो ये इलेक्ट्रॉन है ये वापस अपने पिगमेंट सिस्टम में आता है। यही चीज़ कहलाती है cyclic. तो एक पॉसिबिलिटीज़ तो हमने देख ली कि यहाँ पे N A D P H molecule, N A D P molecule यहाँ पे प्रेजेंट था, इसलिए ये N A D P H two बनाया, ठीक है। अब अगर यहाँ पे आ, ये प्रेजेंट ना हो तो क्या होगा, सेम प्रोसीजर होगी कि पिगमेंट सिस्टम के द्वारा लाइट को एब्जॉर्ब किया जाएगा, उसकी वेवलेंथ या तो 680 से कम या ज़्यादा जो भी हो, ये पिगमेंट सिस्टम फर्स्ट जो है उस फोटॉन रेज को जो है वो एब्जॉर्ब कर सकता है। फिर यहाँ पे जो प्रेजेंट इलेक्ट्रॉन है ये नॉर्मल स्टेट में रहते हैं, जैसे ही एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं हायर एनर्जी लेवल में चले जाते हैं, एक्साइटेड हो जाते हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन एक्साइट होके आयरन सल्फर प्रोटीन के द्वारा इलेक्ट्रॉन का एक्सेप्ट करके फेरेडॉक्सिन में ट्रांसफ़र होता है और फेरेडॉक्सिन के बाद से एफ ए डी के द्वारा ये एक्सेप्ट कर लिया जाता है। जब यहाँ पे एन ए डी पी मॉलिक्यूल जो है प्रेजेंट नहीं होता तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन है एफ डी से जो है वो वापस पहुँचेगा cytochrome B six F complex में, if N A D P molecule are not available, ठीक है। अब ये इस कॉम्प्लेक्स से होता हुआ इलेक्ट्रॉन है वो प्लास्टोसाइनिन में ट्रांसफ़र होगा और प्लास्टोसाइनिन में ट्रांसफ़र होने के बाद वापस से पिगमेंट सिस्टम के द्वारा ये एक्सेप्ट कर लिया जाएगा और इस तरीके से जो है आ, वो cyclic पाथवे कंप्लीट होगा। Cytochrome B six F complex के दौरान यहाँ पे जो ए डी पी मॉलिक्यूल है प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट मिलके ए टी पी का फॉर्मेशन करती हैं। अब हम देखते हैं non cyclic, ठीक है, non cyclic पाथवे जिसमें फोटो सिस्टम 2 एंड 1 दोनों ही पार्टिसिपेट करेंगे, जिस और इसे हम z scheme भी कहते हैं क्योंकि जब हम और पूरा जब हम साइकिल देखेंगे ना तो वो कुछ जेड नुमा आपको दिखाई देगा, इसलिए हम इसे z scheme भी कहते हैं, ठीक है। नॉन cyclic phosphorylation में दोनों ही पिगमेंट सिस्टम काम करते हैं, ठीक है, लेकिन पिगमेंट सिस्टम आ, साथ में ही एक्साइटेड होते हैं, लेकिन फिर भी पिगमेंट सिस्टम वन जो है वो पहले एक्साइटेड हो जाता है क्योंकि ये ज़्यादा एनएम के रेस को जो है वो एब्जॉर्ब करता है। तो जैसे ही ये साइकिल स्टार्ट होता है और यहाँ पे N A D P H molecule जैसे ही रेडी होता है, यहाँ पे जो पिगमेंट्स हैं ये भी लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं, जो कि 680 से कम वेवलेंथ वाली को तो ये एब्जॉर्ब कर सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा वाली वेवलेंथ को जो है, वेवलेंथ वाली रेस को जो है वो एब्जॉर्ब नहीं कर सकते हैं। देखिए यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन है वो निकला, ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ जो पिगमेंट्स, क्लोरोफिल के पिगमेंट्स मॉलिक्यूल जो हैं वो ऑक्सीडाइज फॉर्म में आ गए हैं, ठीक है। अब ये ऑक्सीडाइज फॉर्म में आ चुके हैं तो यहाँ पे वाटर का photolysis भी तो हो रहा है, और यहाँ से ये जो इलेक्ट्रॉन है ये फोटो सिस्टम टू के जो क्लोरोफिल मॉलिक्यूल है जो कि ऑक्सीडाइज फॉर्म में है वो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके रिड्यूस फॉर्म में आ जाते हैं। जो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल है वो तो हमने बताया कि वो फोटो सिस्टम फर्स्ट में पार्टिसिपेट करेगा, ठीक है, और जो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल है ये तो बाय प्रोडक्ट के रूप में बाहर निकलेगा। अब जो ये इलेक्ट्रॉन है वो फ्यूरफाइटिन से होता हुआ प्लास्टोक्यूनोन के द्वारा ग्रहण कर लिया जाएगा और प्लास्टोक्यूनोन से होता हुआ जो हमारा साइटोक्रोम बी सिक्स एफ कॉम्प्लेक्स है उसके द्वारा एक्सेप्ट कर लिया जाएगा, ठीक है। जो नॉन cyclic पाथवे है इसमें जो इलेक्ट्रॉन जो यहाँ से ट्रैवल कर रहे हैं वो वापस पिगमेंट सिस्टम में नहीं आते हैं, जबकि हमने जब cyclic में देखा तो अगर यहाँ पे एन ए डी पी मॉलिक्यूल अगर प्रेजेंट ना हो तो जो इलेक्ट्रॉन्स है वो वापस पिगमेंट सिस्टम में आ जाता है। तो यही डिफरेंस है cyclic और नॉन cyclic में। तो यहाँ पे इस कॉम्प्लेक्स में इलेक्ट्रॉन जो है उसके द्वारा एक्सेप्ट कर लिया गया है। अब जो इलेक्ट्रॉन है वो प्लास्टोक्यूनोन से साइटोक्रोम बी सिक्स एफ कॉम्प्लेक्स में आया। तो हमने देखा था कि जब cyclic में आ, ये मेन कॉम्प्लेक्स है cyclic और नॉन cyclic के लिए, यहीं से जो नॉन cyclic का इलेक्ट्रॉन है ना प्लास्टोक्यूनोन से इस कॉम्प्लेक्स में एंटर करता है, ठीक है। तो प्लास्टोक्यूनोन जो है वो अभी कॉम्प्लेक्स से प्लास्टोसाइनिन जो है इसके द्वारा इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लिया जाता है और एक्सेप्ट करने के बाद जो प्लास्टोसाइनिन है ये रिड्यूस स्टेट में हो जाता है। अब ये रिड्यूस प्लास्टोसाइनिन जो है वो इलेक्ट्रॉन को फोटो सिस्टम जो फर्स्ट है इसमें ट्रांसफ़र करता है। पिगमेंट सिस्टम फर्स्ट जो है पी सेवन हंड्रेड जब सनलाइट को एब्जॉर्ब करके एक्साइटेड होके इलेक्ट्रॉन को फ्री करता है, डोनेट करता है, इलेक्ट्रॉन को निकालता है, तभी ये जो इलेक्ट्रॉन है ना इसको एक्सेप्ट करता है, ठीक है।
मतलब यहाँ पे एक, वो प्लग की तरह काम करता है प्लास्टोसाइनिन। जब यहाँ पे स्पेस होगा तो यहाँ से कनेक्ट होगा फोटो सिस्टम टू और फोटो सिस्टम वन, जो प्लास्टोसाइनिन का आ, काम है, ठीक है, इन दोनों सिस्टम को कनेक्ट करना। जब यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल जाता है तब यहाँ से जो प्लास्टोसाइनिन के द्वारा जो इलेक्ट्रॉन है वो फोटो सिस्टम फर्स्ट को जो है वो डोनेट कर दिया जाता है और ऐसे फोटो सिस्टम वन और टू एक दूसरे से कनेक्ट हो जाते हैं और फोटो सिस्टम टू का जो इलेक्ट्रॉन है ना फोटो सिस्टम फर्स्ट में एंटर करता है। और फिर वही प्रोसीजर चालू होगा कि यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन है वो ट्रैवल करता हुआ आयरन सल्फर प्रोटीन से होता हुआ, फेरेडॉक्सिन से होता हुआ, एफ ए डी के द्वारा एक्सेप्ट करके और यहाँ से वाटर लाइसिस के द्वारा मिला हाइड्रोजन और और इलेक्ट्रॉन, इन दोनों की वजह से एफ ए डी से F A D H two बनाएगा और फिर एन ए डी पी के द्वारा ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके N A D P H two molecule का निर्माण करेगा। तो ये प्रोसीजर है हमारा नॉन cyclic photophosphorylation या फिर नॉन cyclic electron transport, ठीक है। और इसे हम z scheme भी कहते हैं। z scheme में ये आ, लाइन आ, को आ, नहीं माना जाएगा क्योंकि ये हमने तब के लिए बताया था जब यहाँ पे एन ए डी पी अवेलेबल ना हो, तो यहाँ पे जो cyclic सेपरेटली के लिए मैंने ये लाइन आपको बताई है, अदरवाइज सिर्फ z scheme इस तरीके से रहेगी, ठीक, ठीक है। यहाँ पे इसलिए मैंने बताया था कि अगर एन ए डी पी मॉलिक्यूल यहाँ पे प्रेजेंट ना हो तो वापस जो इलेक्ट्रॉन है ना वो कॉम्प्लेक्स में, साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स में चला जाता है। नॉन cyclic जो photophosphorylation है जिसे हम z scheme भी कहते हैं, ये मोस्टली जो प्लांट्स एंड जो साइनोबैक्टीरिया है उसमें इस टाइप के जो पाथवे पाए जाते हैं। cyclic photophosphorylation और नॉन cyclic photophosphorylation में जब हम cyclic photophosphorylation की आ, जब हम बात करेंगे तो इसमें टोटल जो है वो टू ए टी पी का फॉर्मेशन होता है cyclic में। यहाँ पे एन ए डी पी का फॉर्मेशन नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे N A D P molecule present नहीं होता है, तो वहाँ पे सिर्फ ए टी पी का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। और जब हम नॉन cyclic की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि cyclic, इसमें दोनों पिगमेंट सिस्टम काम कर रहे हैं, पिगमेंट सिस्टम वन और टू दोनों ही। तो यहाँ पे हमें मिलता है one A T P plus two N A D P H molecule, ठीक है। और जब हम टोटल बात करें तो हमें three A T P plus two N A D P H two molecule जो है वो हमें मिलता है टोटल photophosphorylation में, ठीक है। डार्क रिएक्शन जब होती है, जिसे हम calvin cycle कहते हैं, डार्क रिएक्शन जो हम आगे पढ़ने वाले हैं, तो डार्क रिएक्शन में टोटल 18 एटीपी और 12 NADPH2 मॉलिक्यूल्स की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तो इसके लिए जो है वो z scheme को टोटल 6 साइकिल जो है वो कंप्लीट करने पड़ते हैं इतने एनर्जी मॉलिक्यूल के प्रोडक्शन के लिए। आई बात समझ में? 6 साइकिल पूरे करने पड़ते हैं डार्क रिएक्शन में एनर्जी रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए। आई होप आपको हमारा ये z scheme या photophosphorylation जो भी आप कह लें, इसका सिंप्लीफिकेशन आपको पसंद आया होगा। मेथड अगर आपको अच्छी लगे, सिंपल लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर कोई चीज़ समझ में ना आई हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं और इसी तरह के वीडियोस अगर और आप चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। साथ ही बेल आइकन को भी दबाइएगा ताकि जब भी हम अपने नए वीडियोस डालें तो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you so much for watching.